अखिलेश यादव ने नामांकन के आखिरी दिन मेरठ से भी अपना प्रत्याशी बदल दिया। गुरुवार को सुनीता वर्मा ने अपना नामांकन दाखिल किया, साथ ही पार्टी ने सुनीता वर्मा के लिए हेलीकॉप्टर से सिंबल भी भिजवाया। इससे पहले सपा ने भानु प्रताप को फिर अतुल प्रधान को प्रत्याशी बनाया था। भाजपा ने मेरठ से रामायण के चर्चित चेहरे राम यानी के अरुण गोविल को मैदान में उतारा है। ऐसे में मेरठ की ये सीट बीजेपी ने हॉट सीट बना दी है। अरुण गोविल के सामने सपा ने भी खास रणनीति के मुताबिक सुनीता वर्मा पर दांव लगाया है। सुनीता वर्मा न सिर्फ यहां की मेयर रही है बल्कि दलित समुदाय से भी आती है। मेयर रहने के कारण सुनीता वर्मा किसी पहचान की मोहताज नहीं है। आपको बता दें कि सुनीता वर्मा हस्तिनापुर के पूर्व विधायक योगेश वर्मा की पत्नी है। करीब डेढ़ दशक पहले जिला पंचायत सदस्य बनकर राजनीति में कदम रखने वाली सुनीता वर्मा नगर निगम में प्रदेश में सत्ता पर मौजूद भाजपा की मेयर को हराकर पहली दलित मेयर बनी थी। उनके पति योगेश वर्मा 2007 में बसपा के टिकट पर हस्तिनापुर सीट से विधायक बने थे। 2017 में सुनीता वर्मा मेरठ शहर से महापौर चुनाव में भाजपा की मेयर को हराया था। समाजवादी पार्टी ने पहले मेरठ हापुड़ सीट पर भानु प्रताप सिंह एडवोकेट को प्रत्याशी घोषित किया था। सोमवार को सपा ने भानु प्रताप सिंह का टिकट काटकर सरधना से सपा विधायक अतुल प्रधान को प्रत्याशी घोषित करने के साथ सिंबल भी दे दिया। इसके बाद अतुल प्रधान का भी टिकट काटकर सुनीता वर्मा को प्रत्याशी बनाया गया।